Good morning friends, welcome to shorthand helpline. Good morning stenography series में आप सभी का स्वागत है, जहां आपको मिलता है प्रतिदिन 80, 90, 100 और 110 शब्द प्रति मिनट के डिक्टेशन। जैसा कि आप सभी लोगों को पता है कि कल होली का फेस्टिवल था और फेस्टिवल्स के टाइम पे हम थोड़ा बिजी रहते हैं, इसलिए जीएमएस अपलोड नहीं कर पाते हैं। तो चलिए अब ये सीरीज स्टार्ट रहेगी ऐसे ही कंटिन्यू। तो आप लोग प्लीज़ लाइक, कमेंट और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें और डिक्टेशन को ज़रूर लिखा करें और अपनी गलतियाँ हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताया करें। तो चलिए हम सबसे पहले इसे देख लेते हैं। editorial को, यानी कि दो संपादकीय आपको दिया जाता है, जिसमें होता है एक दैनिक जागरण, दूसरा होता है हिंदुस्तान टाइम्स। लेकिन इस बार हिंदुस्तान की जगह आज केवल जनसत्ता को लिया गया है और उसी के outlines और डिक्टेशन दिए गए हैं। यानी दैनिक जागरण को दैनिक जागरण रखा गया है और हिंदुस्तान की जगह जनसत्ता के न्यूज़पेपर को लिया गया है, ताकि आपकी तैयारी बेहतर से बेहतर हो सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं outlines. Yes Bank, Yes Bank जैसे अगर कोई दो वर्ड्स आते हैं साथ साथ में, जैसे केनरा बैंक, यस बैंक, कोई भी बैंक अगर आता है या फिर कोई और वर्ड्स जो साथ साथ में, जैसे कि नाम अरविंद केजरीवाल, राजीव गांधी, तो इस प्रकार के शब्दों को हम कूट के प्रकार से लिख सकते हैं। इट मीन्स पहले वाले को पूरा लिखेंगे एंड सेकंड के पहले अक्षर से कट कर देंगे, या फिर आप दोनों एक साथ लिखना चाहें तो दोनों लिख सकते हैं। हमने यहाँ पे दोनों लिखा है, तो आपको जो सुटेबल लगे आप वो लिख सकते हैं। राणा कपूर, तो राणा के लिए राणा लिख दीजिए, क से कट कर दीजिए। अगर आप नहीं कट करना चाहते, कूट वाले नियम नहीं लगाना चाहते, तो ये वाला नियम लगा सकते हैं, राणा और कपूर के लिए क, प में र का आंकड़ा। गिरफ्तारी के साथ, तो गिरफ्तार का फिक्स आउटलाइन होता है, डैश लगा देते हैं उसी में लास्ट में, तो गिरफ्तारी हो जाता है। और के साथ का जो रूल हमने बताया था steno helpline, steno speedy rules में, वो यहाँ पे अप्लाई कर देंगे। नेक्स्ट है नीति नियंता, तो नाता नेता नीति का शब्द चिन्ह होता है, नाता लाइन के ऊपर, नेता लाइन पर और नीति लाइन कट करती है। तो नीति लिखा हमने और नियंता के लिए न से कट कर दिया, क्योंकि ये इसमें हाइफन लगा हुआ है, यानी कि ये कूट वाले शब्द हैं। बंदर बाट, तो बंदर की फिक्स आउटलाइन ब को बड़ा करके, ब और न को बड़ा करते हैं तो बंदर हो जाता है। अब ब को साइलेंट करके ट केवल लिख देंगे तो ये बंदर बाट हो जाएगा। उसी में हम जोड़ देंगे कर रहे थे, तो कर रहा था ना पढ़ लें, इसलिए हमने एक ही मात्रा यहाँ पे लगा दी है। राजीव गांधी, तो र च व ग से कट करेंगे तो राजीव गांधी। प्रियंका गांधी वाड्रा, अगर केवल प्रियंका गांधी होता तो प्रियंका ग से कट कर देते, लेकिन अब आप कहेंगे ग से हम कट कर से कैसे करेंगे, तो क्योंकि प्रियंका के लिए ब और क आया है तो जस्ट ग से कट करके करने का मतलब है उसके नीचे भी आप लिख सकते हैं ग, और इसी में हमने वाड्रा छोड़ दिया है। स्वाभाविक तौर पर, तौर पर का जो रूल होता है, अगर हम शब्द को लिखते हैं उसी को बड़ा करके पर जोड़ देते हैं, वो तौर पर पढ़ा जाता है। नेक्स्ट है चित्रकार, तो चित्र चल में ई की मात्रा से लाइन कट करके तो का आंकड़ा, सॉरी त्र का चाप लगाते हैं, डैश लगा करके कार लिख देते हैं।
नेक्स्ट है उपहार स्वरूप दी थी, उपहार स्वरूप अलग भी लिख सकते हैं और पूरा उपहार स्वरूप भी लिख सकते हैं। तो उपहार स्वरूप और दी थी लिख दिया, दा, दिया था ना पढ़ लें, इसलिए हमने यहाँ पे मात्रा लगा दिया है। तो अब हम बढ़ते हैं जनसत्ता के डिक्टेशन की तरफ। और हाँ, आप लोग बार बार पूछते हैं कि हमारा कोई ऑनलाइन सीरीज चल रहा है कि नहीं। अब इतने दिनों से हम आपको बता रहे हैं कि अगर आप इन डिक्टेशंस के अलावा और डिक्टेशन लिखना चाहते हैं, यानी अपनी तैयारी और बेहतर करना चाहते हैं, तो ज़रूर हैप्पी stenography को ज्वाइन करें, क्योंकि इसमें आपको डेली सिक्स न्यू डिक्टेशन मिलते हैं और जो कि राजस्थान एग्ज़ाम के लिए, राजस्थान कोर्ट के एग्ज़ाम के लिए बहुत ही बेनिफिशियल होता है, जिसमें जैसे कि एग्ज़ाम में बोला जाता है वैसा ही आपको बिल्कुल एक्सपीरियंस होने वाला है। डिक्टेशन की बात तो अलग रही, अगर हम आपको जो वेबसाइट दे रहे हैं उसमें आप प्रतिदिन प्रैक्टिस करते हैं ना, तो आपको एग्ज़ाम में डर का अनुभव ही नहीं होगा, क्योंकि आप प्रतिदिन एग्ज़ाम देते हैं। और रही बात टेस्ट की, तो हम संडे को टेस्ट लेते हैं ताकि आप घर बैठे टेस्ट दे पाएँ और अपना आकलन कर पाएँ। वैसे तो आप रोज़ आकलन कर सकते हैं, लेकिन संडे को हम सबका रिजल्ट देखते हैं एंड अनाउंस करते हैं कि टॉप फाइव या टॉप टेन में कौन आया है। तो ये तो रही दैनिक जागरण की outlines. अब हम बढ़ते हैं जनसत्ता की तरफ। अगर आप इसके बारे में डिटेल जानना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करें, वहाँ पे हमें मैसेज कर सकते हैं कि आप कैसे जुड़ना चाहते हैं हैप्पी stenography से। नेक्स्ट है जनसत्ता। गौरतलब है कि, तो ग में र का आंकड़ा और त में ल का आंकड़ा, ब और है कि का आंकड़ा जोड़ देंगे। निर्देशों के मुताबिक, तो निर्देश और बहुवचन की बिंदी और के मुताबिक का जो रूल बताया था हमने, न को कट करके ब को छोटा करते हैं तो के मुताबिक होता है। नेक्स्ट है इलाहाबाद, तो इलाहाबाद के लिए ल और ह, ब को छोटा करेंगे तो बाद पढ़ा जाएगा। नागरिकता संशोधन कानून, ये तो लगभग हर दिन आ रहा है, आपको लगभग याद ही हो गया होगा। ये क से कट कर देंगे तो कानून हो जाएगा। हड़बड़ी में, तो ह उसे बड़ा करेंगे तो ड़, ब में र का आंकड़ा बड़ी, और में के लिए तो आप जानते ही हैं छोटा सा म बनाते हैं। विरोध प्रदर्शन, ये भी बहुत बार आया है, बहुत बार मैंने बताया है आपको, लेकिन एक बार और देख लेते हैं। विरोध प्रदर्शन के लिए पमरा का आंकड़ा, फिर क्षण का आंकड़ा लगा देंगे। नेक्स्ट है प्राथमिक हल, तो प्राथमिक और हल के लिए ह और ल ऊपर की तरफ। होर्डिंग लगाए गए हैं, तो होर्डिंग ह और उसे बड़ा करेंगे तो र हो जाएगा और ड और ग लिख देंगे। अगर आपने हमारी वीडियोस देखे होंगे outlines की, तो हमने आपको रूल बताया होगा कि अगर I N G आता है, इंग्लिश के वर्ड्स अगर हिंदी में आते हैं, तो जैसे हम बहुवचन की बिंदी लगाते हैं वैसे ही सेम हम I N G के लिए भी लगाएंगे, यानी होर्डिंग, अकाउंटिंग, ऐसे जो भी वर्ड्स आते हैं उसके, ताकि हम कंफ्यूज ना हो इसमें। नेक्स्ट है संवेदनशीलता। संवेदनशील की फिक्स आउट है, संवेदन लिखते हैं, शील नीचे की तरफ लिखते हैं और त का आंकड़ा लगा देंगे तो ता हो जाएगा। प्रचारात्मक कदमों से, तो प्रचार और आत्मक के लिए म से कट करें और क से कट करें, या फिर आप डायरेक्ट म और क लिख सकते हैं। और कदमों, कदम इसमें हमने जोड़ दिया, बहुवचन की बिंदी लगा दी।
और हाँ, अगर आप राजस्थान कोर्ट के अलावा रिपोर्टर, एसएससी, डीएसएसबी और इंग्लिश stenography की तैयारी कर रहे हैं तो उसमें भी आपको डिक्टेशन दिए जाते हैं, यानी कि इंग्लिश के डिक्टेशन में आपको दिए जाते हैं दो कोर्ट के डिक्टेशन, एक होता है अस्सी शब्द प्रति मिनट और दूसरा होता है सौ शब्द, यानी कि रैंडमली एक दिन अस्सी आपको मिलता है, एक दिन नब्बे मिलता है एंड सेकंड में एक, एक दिन सौ मिलता है, एक दिन एक सौ दस मिलता है। एंड तीसरी डिक्टेशन जो दी जाती है वो रिपोर्टर की होती है, जो कि एक दिन एक सौ चालीस, दूसरे दिन एक सौ साठ शब्द प्रति मिनट की दी जाती है। और अगर आप इंग्लिश stenography की तैयारी कर रहे हैं तो भी आप हमारी सीरीज को ज्वाइन कर सकते हैं और अपनी टेस्ट को आप हमारे वेबसाइट में टाइप करके देख पाएंगे रिजल्ट अपना। तो चलिए, ये तो रही बात कुछ इन्फॉर्मेशन। अब हम बढ़ते हैं मेन डिक्टेशन की तरफ। अस्सी में जैसा कि हिंदुस्तान दिया जाता था, इस बार जनसत्ता दिया गया है। नब्बे में तो जागरण रहता ही है और सौ शब्द प्रति मिनट में जनसत्ता, हिंदुस्तान की जगह जनसत्ता एंड एक सौ दस में जागरण। तो चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले जनसत्ता के डिक्टेशन, जो कि है अस्सी शब्द प्रति मिनट। प्लीज़ वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट। लखनऊ में पिछले साल दिसंबर में नागरिकता संशोधन कानून के मसले पर हुए विरोध प्रदर्शनों के दौरान हुई हिंसा में संपत्ति का भारी नुकसान हुआ था। उत्तर प्रदेश सरकार ने इसके लिए आरोपों के घेरे में आए लोगों से नुकसान की भरपाई कराने को लेकर सख्त कदम उठाया, लेकिन इसके लिए उसने जो तौर तरीके अपनाए वे सवालों के कटघरे में हैं। दरअसल राज्य सरकार ने आरोपियों के खिलाफ जिस तरह के प्रचारात्मक उपायों का सहारा लिया, उन पर शुरू से ही आपत्ति उठाई जा रही थी। अब इस मामले पर इलाहाबाद उच्च न्यायालय का जो रुख सामने आया है, उससे साफ है कि सरकार ने लोकतंत्र और कानून के तकाजे को किनारे कर शायद हड़बड़ी में संयम रखना जरूरी नहीं समझा। गौरतलब है कि सीएए के मुद्दे पर हुए विरोध प्रदर्शनों के हिंसक होने और संपत्ति के नुकसान के लिए राज्य की पुलिस ने कई लोगों को आरोपी माना था। चूँकि राज्य सरकार आरोपियों से भरपाई के रास्ते को ही प्राथमिक हल मान रही है, इसलिए इस मामले में भी सत्तावन लोगों की पहचान, फोटो सहित पूरा पता और परिचय होर्डिंगों पर छपवा कर जिले के चौक चौराहों पर लगवा दिए। सरकार की नज़र में नुकसान की वसूली का यह रास्ता ज़्यादा ज़रूरी और कारगर हो सकता है, लेकिन सवाल यह है कि क्या यह तरीका लोकतांत्रिक और कानूनी कसौटी पर भी पूरी तरह उचित है। आरोपी व्यक्तियों की तस्वीर और नाम पते वाले पोस्टर लगाने का मामला सामने आने के बाद इलाहाबाद हाई कोर्ट ने इस पर स्वतः संज्ञान लिया और बिना देरी करते हुए संबंधित अधिकारियों को अदालत में तलब किया। अदालत ने सबसे पहला सवाल यही उठाया है कि किस अधिकार से ये नोटिस जारी किए गए हैं और इस तरह के होर्डिंग लगाए गए हैं। हाई कोर्ट ने सख्त रुख अपनाते हुए साफ लहजे में कहा कि यह नागरिकों की निजता का हनन है और इन्हें तत्काल हटा लिया जाए। हालाँकि इसके लिए 16 मार्च तक रिपोर्ट दाखिल करने का वक्त दे दिया गया। यह इस समूचे मामले की संवेदनशीलता को देखते हुए शायद ज़्यादा वक्त है। फिर भी अदालत ने इस मामले के आधार और कानूनी पहलुओं को देखने के बाद ही सरकार के रुख पर सवाल उठाए होंगे। अगर ये आपत्तियाँ सही हैं तो सरकार और संबंधित अधिकारियों को उनका ख्याल रखना ज़रूरी क्यों नहीं लगा।
गौरतलब है कि हिंसा के दौरान संपत्ति के नुकसान की वसूली के मसले पर सुप्रीम कोर्ट की ओर से बिल्कुल स्पष्ट दिशा निर्देश जारी किए गए हैं और कोई भी सरकार अगर वसूली जैसा कदम उठाती है तो वह उन निर्देशों के मुताबिक ही कर सकती है। इलाहाबाद हाई कोर्ट ने भी उत्तर प्रदेश सरकार को इस बात की हिदायत दी है, लेकिन सच यह है कि राज्य सरकार ने आरोपियों का समूचा ब्यौरा सार्वजनिक करने का जो तरीका अपनाया है, वह न केवल उसकी निजता का हनन है, बल्कि इससे उनकी सुरक्षा को खतरा भी पैदा हो सकता है। अदालत ने भी यह साफ कहा कि सरकार ऐसा काम नहीं कर सकती जिससे किसी की निजता का हनन हो और उसकी सुरक्षा को खतरा पैदा हो जाए। कई जगहों पर भीड़ में तब्दील हुए लोगों के हाथों महज अफवाह के आधार पर किसी व्यक्ति पर हमला करने और पीट-पीट कर मार डालने की घटनाएँ किसी से छिपी नहीं हैं। ऐसे में अगर संपत्ति वसूली के आरोप भविष्य में साबित भी हो जाएँ तो उसके बदले हर्जाना वसूली के लिए प्रचारात्मक कदमों के बजाय क्या सुप्रीम कोर्ट के दिशा निर्देशों के तहत विधि सम्मत तरीके अपनाना उचित नहीं होगा? अस्सी शब्द प्रति मिनट डिक्टेशन समाप्त हुआ। अब बारी है नब्बे शब्द प्रति मिनट के डिक्टेशन की। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। नब्बे शब्द प्रति मिनट स्टार्ट होगा फाइव सेकंड बाद। वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। स्टार्ट। यस बैंक के संस्थापक राणा कपूर की गिरफ्तारी के साथ ही ऐसे तमाम तथ्य सामने आने शुरू हो गए हैं जो इस बैंक के डूबने की कगार पर पहुँच जाने के कारण बयान कर रहे हैं। ये तथ्य हैरान करने और साथ ही यह बताने वाले भी हैं कि यस बैंक के नीति नियंता कर्ज देने के नाम पर किस तरह बंदरबाट कर रहे थे। निसंदेह यह तथ्य भी हैरान करने वाला है कि राणा कपूर ने एम एफ हुसैन की बनाई हुई राजीव गांधी की एक पेंटिंग प्रियंका गांधी वाड्रा से दो करोड़ रुपए में खरीदी थी। स्वाभाविक तौर पर इस कारण प्रियंका गांधी और साथ ही कांग्रेस भाजपा के निशाने पर है। भले ही कांग्रेस की ओर से यह साबित करने की कोशिश की जा रही हो कि प्रियंका गांधी ने वैध तौर तरीकों से पेंटिंग बेची, लेकिन यह बात सहज स्वीकार नहीं होती कि आखिर उन्हें पिता की स्मृति बेचने की ज़रूरत क्यों पड़ी। देश के सबसे विख्यात चित्रकार एम एफ हुसैन ने राजीव गांधी की पेंटिंग कांग्रेस को उपहार स्वरूप दी थी। अगर एक क्षण के लिए यह मान लिया जाए कि कांग्रेस के लिए गांधी परिवार ही पार्टी है और इस नाते यह पेंटिंग प्रियंका गांधी की निजी संपत्ति बन गई, तब भी यह सवाल तो उठेगा ही कि आखिर उसे बेच क्यों दिया गया। क्या कोई पिता की स्मृति को इस तरह बेचता है? क्या यह पेंटिंग कांग्रेस के कार्यालय की शोभा नहीं बढ़ा सकती थी? क्या कांग्रेस के कार्यालय या गांधी परिवार के आवास में यह पेंटिंग सुरक्षित नहीं रखी जा सकती थी? क्या ऐसा कुछ है कि प्रियंका आर्थिक संकट से जूझ रही थीं और उनके पास पिता की स्मृति को बेचने के अलावा और कोई उपाय नहीं रह गया था?
सवालों का सिलसिला केवल यहीं नहीं समाप्त होता, क्योंकि यह भी सामने आया है कि मुंबई से कांग्रेस के तत्कालीन सांसद मिलिंद देवड़ा इसमें अतिरिक्त दिलचस्पी ले रहे थे कि राणा कपूर राजीव गांधी की पेंटिंग खरीद ही लें। यह दिलचस्पी संदेह पैदा करती है। पता नहीं राणा कपूर की ओर से प्रियंका गांधी से पेंटिंग खरीदने को लेकर उठे सवालों का संतोषजनक जवाब मिलेगा या नहीं, लेकिन इसमें कोई दो राय नहीं कि संप्रग शासन के समय बैंकों के कामकाज में राजनीतिक हस्तक्षेप हद से ज़्यादा बढ़ गया था। इसी हस्तक्षेप के चलते बैंकों ने संदिग्ध इरादों वाले उद्यमियों को मनमाने तरीके से कर्ज दिए। मनमाने तरीके से कर्ज बांटने में यस बैंक भी आगे रहा और इसी के चलते उसकी हालत बिगड़ी। कम से कम अब तो यह सुनिश्चित किया ही जाना चाहिए कि यस बैंक वाली कहानी और कोई बैंक न दोहराने पाए। नब्बे शब्द प्रति मिनट डिक्टेशन समाप्त हुआ। अब बारी है सौ शब्द प्रति मिनट के डिक्टेशन की। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सौ शब्द प्रति मिनट स्टार्ट होगा फोर सेकेंड बाद। स्टार्ट। लखनऊ में पिछले साल दिसंबर में नागरिकता संशोधन कानून के मसले पर हुए विरोध प्रदर्शनों के दौरान हुई हिंसा में संपत्ति का भारी नुकसान हुआ था। उत्तर प्रदेश सरकार ने इसके लिए आरोपों के घेरे में आए लोगों से नुकसान की भरपाई कराने को लेकर सख्त कदम उठाया, लेकिन इसके लिए उसने जो तौर तरीके अपनाए वे सवालों के कटघरे में हैं। दरअसल राज्य सरकार ने आरोपियों के खिलाफ जिस तरह के प्रचारात्मक उपायों का सहारा लिया, उन पर शुरू से ही आपत्ति उठाई जा रही थी। अब इस मामले पर इलाहाबाद उच्च न्यायालय का जो रुख सामने आया है, उससे साफ है कि सरकार ने लोकतंत्र और कानून के तकाजे को किनारे कर शायद हड़बड़ी में संयम रखना जरूरी नहीं समझा। गौरतलब है कि सीएए के मुद्दे पर हुए विरोध प्रदर्शनों के हिंसक होने और संपत्ति के नुकसान के लिए राज्य की पुलिस ने कई लोगों को आरोपी माना था। चूँकि राज्य सरकार आरोपियों से भरपाई के रास्ते को ही प्राथमिक हल मान रही है, इसलिए इस मामले में भी सत्तावान लोगों की पहचान फोटो सहित पूरा पता और परिचय होर्डिंगों पर छपवाकर जिले के चौक चौराहों पर लगवा दिए। सरकार की नज़र में नुकसान की वसूली का यह रास्ता ज़्यादा ज़रूरी और कारगर हो सकता है, लेकिन सवाल यह है कि क्या यह तरीका लोकतांत्रिक और कानूनी कसौटी पर भी पूरी तरह उचित है। आरोपी व्यक्तियों की तस्वीर और नाम पते वाले पोस्टर लगाने का मामला सामने आने के बाद इलाहाबाद हाईकोर्ट ने इस पर स्वतः संज्ञान लिया और बिना देरी करते हुए संबंधित अधिकारियों को अदालत में तलब किया। अदालत ने सबसे पहला सवाल यही उठाया है कि किस अधिकार से ये नोटिस जारी किए गए हैं और इस तरह के होर्डिंग लगाए गए हैं। हाई कोर्ट ने सख्त रुख अपनाते हुए साफ लहजे में कहा कि यह नागरिकों की निजता का हनन है और इन्हें तत्काल हटा लिया जाए। हालाँकि इसके लिए 16 मार्च तक रिपोर्ट दाखिल करने का वक्त दे दिया गया। यह इस समूचे मामले की संवेदनशीलता को देखते हुए शायद ज़्यादा वक्त है। फिर भी अदालत ने इस मामले के आधार और कानूनी पहलुओं को देखने के बाद ही सरकार के रुख पर सवाल उठाए होंगे। अगर ये आपत्तियाँ सही हैं तो सरकार और संबंधित अधिकारियों को उनका ख्याल रखना ज़रूरी क्यों नहीं लगा। गौरतलब है कि हिंसा के दौरान संपत्ति के नुकसान की वसूली के मसले पर सुप्रीम कोर्ट की ओर से बिल्कुल स्पष्ट दिशा निर्देश जारी किए गए हैं और कोई भी सरकार वसूली जैसा कदम उठाती है तो वह उन निर्देशों के मुताबिक ही कर सकती है। इलाहाबाद हाई कोर्ट ने भी उत्तर प्रदेश सरकार को इस बात की हिदायत दी है। लेकिन सच यह है कि राज्य सरकार ने आरोपियों का समूचा ब्यौरा सार्वजनिक करने का जो तरीका अपनाया है, वह न केवल उनकी निजता का हनन है, बल्कि इससे उनकी सुरक्षा को खतरा भी पैदा हो सकता है। अदालत ने भी यह साफ कहा कि सरकार ऐसा काम नहीं कर सकती जिससे किसी की निजता का हनन हो और उसकी सुरक्षा को खतरा पैदा हो जाए। कई जगहों पर भीड़ में तब्दील हुए लोगों के हाथों महज अफवाह के आधार पर किसी व्यक्ति पर हमला करने और पीट-पीट कर मार डालने की घटनाएँ किसी से छिपी नहीं हैं। ऐसे में अगर संपत्ति वसूली के आरोप भविष्य में साबित हो जाएँ तो उसके बदले हर्जाना वसूली के लिए प्रचारात्मक कदमों के बजाय क्या सुप्रीम कोर्ट के दिशा निर्देशों के तहत विधि सम्मत तरीके अपनाना उचित नहीं होगा? सौ शब्द प्रति मिनट डिक्टेशन समाप्त हुआ। अब बारी है 110 शब्द प्रति मिनट के डिक्टेशन की। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये है अंतिम डिक्टेशन। स्टार्ट होगा फोर सेकेंड बाद। स्टार्ट। यस बैंक के संस्थापक राणा कपूर की गिरफ्तारी के साथ ही ऐसे तमाम तथ्य सामने आने शुरू हो गए हैं, जो इस बैंक के डूबने की कगार पर पहुँच जाने के कारण बयान कर रहे हैं। ये तथ्य हैरान करने और साथ ही यह बताने वाले भी हैं कि यस बैंक के नीति नियंता कर्ज देने के नाम पर किस तरह बंदरबाट कर रहे थे। निसंदेह यह तथ्य भी हैरान करने वाला है कि राणा कपूर ने एम एफ हुसैन की बनाई हुई राजीव गांधी की एक पेंटिंग प्रियंका गांधी वाड्रा से दो करोड़ रुपए में खरीदी थी। स्वाभाविक तौर पर इस कारण प्रियंका गांधी और साथ ही कांग्रेस भाजपा के निशाने पर है। भले ही कांग्रेस की ओर से यह साबित करने की कोशिश की जा रही हो कि प्रियंका गांधी ने वैध तौर तरीकों से पेंटिंग बेची, लेकिन यह बात सहज स्वीकार नहीं होती कि आखिर उन्हें पिता की स्मृति बेचने की ज़रूरत क्यों पड़ी। देश के सबसे विख्यात चित्रकार एम एफ हुसैन ने राजीव गांधी की पेंटिंग कांग्रेस को उपहार स्वरूप दी थी। अगर एक क्षण के लिए यह मान लिया जाए कि कांग्रेस के लिए गांधी परिवार ही पार्टी है और इस नाते यह पेंटिंग प्रियंका गांधी की निजी संपत्ति बन गई, तब भी यह सवाल तो उठेगा ही कि आखिर उसे बेच क्यों दिया गया। क्या कोई पिता की स्मृति को इस तरह बेचता है? क्या यह पेंटिंग कांग्रेस के कार्यालय की शोभा नहीं बढ़ा सकती थी? क्या कांग्रेस के कार्यालय या गांधी परिवार के आवास में यह पेंटिंग सुरक्षित नहीं रखी जा सकती थी? क्या ऐसा कुछ है कि प्रियंका आर्थिक संकट से जूझ रही थी और उनके पास पिता की स्मृति को बेचने के अलावा और कोई उपाय नहीं रह गया था? सवालों का सिलसिला केवल यही नहीं समाप्त होता, क्योंकि यह भी सामने आया है कि मुंबई से कांग्रेस के तत्कालीन सांसद मिलिंद देवड़ा इसमें अतिरिक्त दिलचस्पी ले रहे थे कि राणा कपूर राजीव गांधी की पेंटिंग खरीद ही लें। यह दिलचस्पी संदेह पैदा करती है। पता नहीं राणा कपूर की ओर से प्रियंका गांधी से पेंटिंग खरीदने को लेकर उठे सवालों का संतोषजनक जवाब मिलेगा या नहीं, लेकिन इसमें कोई दो राय नहीं कि संप्रग शासन के समय बैंकों के कामकाज में राजनीतिक हस्तक्षेप हद से ज़्यादा बढ़ गया था। इसी हस्तक्षेप के चलते बैंकों ने संदिग्ध इरादों वाले उद्यमियों को मनमाने तरीके से कर्ज दिए। मनमाने तरीके से कर्ज बांटने में यस बैंक भी आगे रहा और इसी के चलते उसकी हालत बिगड़ी। कम से कम अब तो यह सुनिश्चित किया ही जाना चाहिए कि यस बैंक वाली कहानी और कोई बैंक न दोहराने पाए।
अंतिम डिक्टेशन भी समाप्त हुआ। ऐसे ही प्रतिदिन आपको डिक्टेशन मिलता रहे, इसके लिए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बगल में जो बेल आइकन है उसे दबाना ना भूलें, ताकि जो भी वीडियोस हम अपलोड करें उसके नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। अगर आप हमारे पेड सीरीज़ को ज्वाइन करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करें, वहाँ पे आपको लिंक दी गई होगी, आप वहाँ पे हमें मैसेज कर सकते हैं कि आपको हैप्पी stenography से जुड़ना है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप अपना ख्याल रखिए।